नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं एक आपको अपडेट देना चाहता हूं। एडवोकेट्स के लिए यहां पर एक बहुत बड़ा एक फ़ायदा पहुंचाया गया है, एक उनके लिए सहूलियत पहुंचाई गई है, एक उनको बेनिफिट पहुंचाने के लिए kerala high court के द्वारा एक ऑर्डर पास करा गया है। ये उसकी लेटेस्ट अपडेट है। नाइन्थ ऑफ अप्रैल 2024 को ये ऑर्डर पास करा गया है। यहां पर क्या होता है कि अब हमारा गर्मी का माहौल आ चुका है, गर्मी का मौसम आ चुका है। अब इस केस में जो एडवोकेट्स का ड्रेस कोड होता है तो उसको क्लाइमेट के हिसाब से एडजस्ट करना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। जैसे कि आप लोगों को पता होगा, अगर आपको हाई कोर्ट के अंदर अपीयर होना है तो आपके पास black pant, white shirt, black coat, साथ में गाउन और विद बैंड आपको पहनना होना मैंडेटरी होता है। अब इस केस में kerala high court ने अपना ऑर्डर पास करा है। kerala high court ने अपने सीधे शब्दों में एक बात क्लैरिफाई करी है कि अगर कोई भी एडवोकेट साहब है हमारे, वो अगर हाई कोर्ट में अपीयर होना चाहते हैं, वो अगर हाई कोर्ट में अपीयर होना चाहते हैं तो उनको गाउन पहनने की जरूरत नहीं है। आप बिना गाउन पहने भी अपना अपीयर हो सकते हो एंड अपनी प्रोसीडिंग्स को कंडक्ट कर सकते हो। और इन शॉर्ट आप एज एन एडवोकेट अपना हाई कोर्ट के प्रीमाइसेस में कहीं भी आ, आ सकते हो, कोर्ट रूम में जा सकते हो, अपीयर हो सकते हो विदाउट वियरिंग अ गाउन, बस याद रखिएगा। लेकिन आपको ब्लैक पैंट, व्हाइट शर्ट और ब्लैक कोट विद बैंड आपको पहनना मैंडेटरी होगा, याद रखना। लेकिन अगर किसी को अपना गाउन पहन के अपीयर होना है तो ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसको ऑप्शनल माना गया है। लेकिन यहां पे बात और एक और करी गई है कि अगर आप अपना डिस्ट्रिक्ट judiciary के अंदर प्रैक्टिस करते हो, अगर आप अपनी डिस्ट्रिक्ट judiciary के अंदर प्रैक्टिस करते हो तो यहां पे बोला गया है कि डिस्ट्रिक्ट judiciary वाले वकीलों के लिए यहां पर इनको एक तरह से बेनिफिट इस चीज का प्रोवाइड कराया गया है कि आपको कोट पहनने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर हम डिस्ट्रिक्ट judiciary की बात करें वहां पे गाउन पहनना मैंडेटरी नहीं होता है, ठीक है। और अगर आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर प्रैक्टिस करते हो तो वहां पे आप अपना ब्लैक पैंट और व्हाइट शर्ट और बैंड लगाकर भी कोर्ट के अंदर अपीयर होंगे, कोई इशू नहीं होगा। तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जितने भी प्रेमाइसेस हैं हमारे, वहां पर आप अपना black pant, white shirt with band लगा के अपीयर हो सकते हो, एंटर हो सकते हो, प्रेमाइसेस में घूम सकते हो, बात खत्म। आपको कोट पहनना मैंडेटरी नहीं है। कोट पहनना मैंडेटरी केवल हाई कोर्ट के एडवोकेट्स के लिए, गाउन उनको पहनने के लिए ऑप्शन रखा गया है। तो ये शॉर्ट वीडियो थी हमारे लिए, आ, आपको समझाने के लिए, आपको अपडेट प्रोवाइड कराने के लिए। अब ये उम्मीद रखते हैं कि जो हमारे फर्दर स्टेट्स के हाई कोर्ट्स हैं वो भी एक वकीलों को मौसम के हिसाब से एक हेक्टिक ना पहुंच पाए, उनके बेनिफिट्स के लिए यहाँ पे ऐसा ऑर्डर पास करेंगे जो kerala high court के द्वारा अपना पास करा गया है। और ये जो ऑर्डर है ये अपना इफेक्टिव रहेगा इकतीस मई 2024 तक, यानी कि पहली जून से जो भी हमारे तारीखें लगी होंगी तो वहां पर अगर आपको अपीयर होना है तो आपको पूरा ड्रेस कोड अपना मेंटेन करना पड़ेगा। ये बेनिफिट केवल मई एंड तक यहाँ पे दिया गया है kerala high court के द्वारा। अब आप कौन से कोर्ट के अंदर प्रैक्टिस करते हो एक बारी मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा। और आपके जो कोर्ट के प्रीमाइसेस है, क्या वहां पे ऐसा ऑर्डर पास करने के लिए आप एग्री करते हो या नहीं करते हो, या पहले कभी आ, अगर मैं लास्ट ईयर की बात करूं, आपके ये कंसर्न हाई कोर्ट के द्वारा जिस जुरिस्डिक्शन में आपका हाई कोर्ट कवर अप होता है, उन हाई कोर्ट के द्वारा यहाँ पे ऐसे ऑर्डर पास करे गए थे या नहीं करे गए थे, प्लीज अपने कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर करिएगा। और जो लोग अपना rajasthan judiciary की प्रैक्टिस कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, एग्जाम्स का अपना प्रिपरेशन में लगना चाहते हैं और उनको कंफ्यूजन है कि मेरे को कोई अपना माइनर लॉज पढ़ा दे या फिर मेरे को कोई अपना मेजर लॉज की रिवीजन कर दे तो आपके लिए बैच मैं लेकर आया हूं। जिन लोगों को लगता है कि आ, मेरे को इसमें कंफ्यूजन है तो आप मेरा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। 15 अप्रैल 2024 शाम के 6 बजे से हमारा बैच शुरू हो रहा है, तो आप लोग अपना एप्लीकेशन डाउनलोड करके सारे के सारे आपके माइनर एक्ट्स rajasthan judiciary के लिए पूरा डिटेल में पढ़ाई जाएंगे और जो मेजर लॉज है उनकी केवल रिवीजन कराई जाएगी। तो ये बेनिफिट आपको प्रोवाइड कराने के लिए मैंने एप्लीकेशन डाउनलोड डाउनलोड करके आप लोग अपना बैच अवेल कर सकते हो। और ये मैं आपको स्क्रीन के ऊपर भी दिखा देता हूं, जिससे कि आपके दिमाग में जो कंफ्यूजन हो वो सारी क्लियर हो जाती है कि मेरे को कौन कौन से सब्जेक्ट्स माइनर वाले डिटेल में पढ़ाई जाएंगे। जैसे कि हमारा बैच है, ठीक है, इस बैच को आप अपना ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें आपको limitation act, JJ act, NI act, probation offender act and domestic violence, indecent representation of women act and POCSO, sexual harassment at work place and Rajasthan rent control act and specific relief act, ये सारे आपके कराए जाएंगे। और जो मेजर एक्ट्स हैं और उनका जो आपका रिवीजन होगा। तो जो लोग चाहते हैं बैच को ज्वाइन करना वो जरूर करिएगा। बाकी टाइम टू टाइम मैं आपको rajasthan judiciary के लिए स्ट्रैटेजी इस बैच के अंदर कंप्लीट तरीके से बताता रहूंगा। तो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, उसके सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएंगे। और जो अपडेट थी हमारे वीडियो का जो इंपॉर्टेंस था वो मैंने आपको बता दिया है। वीडियो कैसे लगी है लाइक करके जरूर बताइएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद।